Good afternoon everyone. आज मैं आपको cdp कराऊंगी। cdp में मैं आज आपको पहली थ्योरी कराऊंगी, first theory, theory of jean piaget, ठीक है, जो कि आपके टेट के हर एक एग्जाम में आती है। जैसे कि आप hptet ले लो, ctet ले लो, पी टेट ले लो, PSTET ले लो, आपका या आपका सुपर टेट हो जाए, ठीक है। तो हर एक टेट के एग्जाम में cdp आती है और cdp के अंदर जो मैंने आज आपको करानी है वो थ्योरी है theory of jean piaget. Jean piaget कौन था, jean piaget ने क्या एक्सपेरिमेंट किया, किसके ऊपर एक्सपेरिमेंट किया और इस थ्योरी के अंदर jean piaget ने क्या बोला, तो आज हम उसके बारे में पढ़ेंगे कि थ्योरी ऑफ jean piaget, ठीक है। ये है jean piaget जो कि एक साइकोलॉजिस्ट थे, ठीक है, स्विस के साइकोलॉजिस्ट थे ये। तो इन्होंने एक्सपेरिमेंट किया था, जितने भी साइकोलॉजिस्ट हुए आज तक, या आप देख लो पैवलोव था या ये थॉर्नडाइक थे, ठीक है, पैवलोव, थॉर्नडाइक, गेस्टाल्ट, इन सब ने, या, या ये साथ में गेस्टाल्ट, थॉर्नडाइक, कुर्ट लेविन, किसी हर एक साइकोलॉजिस्ट ने किसी ना किसी एनिमल के ऊपर एक्सपेरिमेंट किया। बट एक jean piaget ऐसे थे जिन्होंने अपने दोनों बच्चों के ऊपर एक्सपेरिमेंट किया था। इनका एक्सपेरिमेंट अपने दोनों बच्चों पर लेकर था। इन्होंने क्या बोला था बच्चों को लेकर कि कहते थे जैसे जैसे एज बढ़ती है, अकॉर्डिंग टू एज, जैसे जैसे बच्चा अपने बच्चे की एज बढ़ती जाती है वैसे वैसे बच्चे का cognitive development होता जाता है, ठीक है। तो ये jean piaget ने बोला था, ये थे हमारे jean piaget. नेक्स्ट ये क्या है, इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट। अब jean piaget की जो थ्योरी है, jean piaget को क्या बोला जाता है, cognitive development की थ्योरी। इसे कॉग्निटिव क्यों बोला जाता है, because क्योंकि ये नॉलेज से रिलेट करती है, माइंड से, इंटेलेक्चुअल। कॉग्निटिव का मीनिंग ही क्या होता है, नॉलेज, ठीक है ना। कॉग्निटिव को ही क्या बोलते हैं वो, नॉलेज, कॉग्निशन, जिसे आप नॉलेज का नाम देते हो। और इसे क्या बोला गया, इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट। कि इंटेलेक्चुअल का मतलब क्या होता है कि बच्चे का बौद्धिक विकास, बच्चे का बौद्धिक विकास करना, ठीक है ना। तो पियाजे वाज अ स्विस साइकोलॉजिस्ट। पियाजे क्या थे, एक स्विस साइकोलॉजिस्ट थे, इनके स्विट्जरलैंड के साइकोलॉजिस्ट थे वो, and known for his work on child development. और ये फेमस किस लिए हुए, जाने क्यों गए, क्योंकि इन्होंने बच्चों के ऊपर काम किया। इन्होंने किसी भी एनिमल को नहीं लिया, किसी बर्ड को नहीं लिया, किसी ऑब्जेक्ट को नहीं लिया, ठीक है ना। इन्होंने रियल ऑब्जेक्ट मतलब एक बच्चे के ऊपर काम किया, वो भी अपने दोनों बच्चों पर, ठीक है। On the child development, पियाजे theory of cognitive development की थी, and epistemology view are the together called genetic epistemology. तो पियाजे was a psychologist of constructivist. अब पियाजे जो थे वो एक साइकोलॉजिस्ट थे कंस्ट्रक्टिविस्ट के भी, इनको कंस्ट्रक्टिविस्ट साइकोलॉजिस्ट भी बोला जाता है।
पियाजे की जो थ्योरी है वो cognitive development को लेकर भी है एंड एपिस्टेमोलॉजी को भी। Epistemology means knowledge. View are together called genetic epistemology उसे बोला गया। अब पियाजे ने बोला, पियाजे कहते हैं child is born with the mental और कॉग्निटिव स्ट्रक्चर। पियाजे कहते हैं एक बच्चा जब पैदा होता है ना तो वो खुद ही मेंटल और कॉग्निटिव स्ट्रक्चर को लेकर पैदा होता है। देखो जब बच्चा पैदा होता है तो माँ तो नहीं उसे सिखाती कि तूने फीड लेनी है, या उसको माँ नहीं सिखाती कि तू रोएगा तभी तेरे को दूध मिलेगा। नहीं, बच्चा एक अपने मेंटल स्ट्रक्चर से ही पैदा होता है कि उसके दिमाग में चीज होती है कि मैं रोऊँगा तो वो समझेंगे कि मुझे भूख लगी है और वो दूध पीता है, ठीक है, वो फीड लेता है। तो एक बच्चे का अपना एक मेंटल स्ट्रक्चर होता है। तो पियाजे कहते हैं कि बच्चा बिल्कुल ही ब्लैंक पैदा नहीं होता कि उसको पता होता है कि वो रोएगा तो उसको खाना मिलेगा, तो it means उसका कहीं ना कहीं मेंटल स्ट्रक्चर है एक, ठीक है। तो मेंटल और कॉग्निटिव स्ट्रक्चर है जो विच डेवलप, जो डेवलप करता है एंड अटेन, अटेन करता है अ मैक्सिमम ग्रोथ, वो अटेन कर जाता है एक maximum growth around the age of 14 to 15। पियाजे कहता है जब बच्चा 14 से 15 साल तक में आता है तब तक वो आते आते पूरी ग्रोथ उसकी हो जाती है, मेंटल ग्रोथ 14 से 15 साल तक आते आते, 14 से 15 साल में आता है बच्चा, एडोलेसेंस की एज में होता है, टीन एज 13 साल तक की होती है, 13 साल के बाद बच्चे का एडोलेसेंस पीरियड शुरू हो जाता है जो 13 से 18 साल तक की उम्र का होता है। 18 के बाद बच्चा जब 20 में एंटर होता है तब उसका एडल्टहुड शुरू होता है, ठीक है। तो वो कहता है जब बच्चा 14 से 15 साल तक का होता है तब वो बिल्कुल ही उसकी मेंटल ग्रोथ हो चुकी होती है, उसे चीजें समझ में आ चुकी होती हैं, तो उसके दिमाग की एक डेवलपमेंट हो चुकी होती है। तो पियाजे ने बोला जब बच्चा पैदा होता है तब भी उसका एक मेंटल स्ट्रक्चर होता है, एक मेंटल ग्रोथ, एक मेंटल स्ट्रक्चर उसका होगा, उसे पता होता है मेंटल और कॉग्निटिव स्ट्रक्चर के साथ पैदा होता है, जो बाद में which develop attains a maximum growth वो कर लेता है, डेवलप हो जाता है। नेक्स्ट आगे अब है एलिमेंट्स ऑफ पियाजे थ्योरी। अब पियाजे की थ्योरी के कुछ एलिमेंट्स हैं, ठीक है। तो पहला एलिमेंट क्या है? Maturation, experience, social interaction and equilibration. Maturation क्या होती है? परिपक्वता, परिपक्वता, ठीक है। मैच्योरेशन का मीनिंग क्या होता है? जब बच्चा मैच्योर हो जाता है पूरा, है ना। हम कहते हैं ना कई बार बच्चे तो बहुत छोटी सी उम्र में 20 एज में ही मैच्योर हो जाते हैं, कई 18 में ही मैच्योर हो जाते हैं, है ना। मैच्योरेशन जो होती है, मैच्योरिटी जो होती है वो आपकी मेंटली होती है, मेंटल मैच्योर, मैच्योरेशन, ठीक है। अगला है एक्सपीरियंस।
जब बच्चा बड़ा होता जाता है तो उसे लाइफ का एक्सपीरियंस होता जाता है, जब वो एडल्टहुड में पहुंच जाता है तो उसे एक्सपीरियंस हो जाता है, ठीक है। तो पियाजे की थ्योरी का ये भी एक मोटो था, एक्सपीरियंस। अगला है social interaction, then equilibration. Social interaction क्या होता है? जब बच्चा सोसाइटी के कांटेक्ट में आता है, सोशल इंटरेक्शन होती है जब वो स्कूल में जाता है, टीचर के कांटेक्ट में आता है, अपने पीयर ग्रुप से मिलता है, अपने साथ के जो क्लासमेट्स होते हैं उनसे बात करता है, उनसे मिलता है, तो सोशल इंटरेक्शन होती है। देन आगे आगे, आगे आता है इक्विलिब्रेशन, जब वो इक्वल इक्विलिब्रेशन की स्टेज पे आ जाता है। इक्विलिब्रेशन कब होती है ये मैं आपको आगे बताऊंगी, ठीक है। अब है पियाजे का कंसेप्ट। यहां से पियाजे की थ्योरी का कंसेप्ट स्टार्ट होता है कि पियाजे ने क्या कहा था, अकॉर्डिंग टू स्टेजेस कैसे बच्चे की डेवलपमेंट होती है। पियाजे ने बोला कि बच्चे के माइंड में एक स्कीमा होता है। स्कीमा क्या होता है, जैसे हम कहते हैं अब हम हमारे मोबाइल्स में कई बार जैसे हम मोबाइल न्यू परचेज करते हैं तो सिक्स मंथ तक या वन, वन ईयर तक आपके मोबाइल में कई बार अपडेट का नहीं आता, कुछ टाइम बाद आपके मोबाइल में आता है कि अपडेट कर लो सॉफ्टवेयर को, अपडेट करो सॉफ्टवेयर को, एक मैसेज आना शुरू हो जाता है बार बार, ठीक है। तो बच्चे के माइंड में भी ऐसे एक क्या होता है, एक स्कीमा होता है, उसे क्या बोलते हैं, स्कीमा। स्कीमा क्या होता है इस चीज को हम बाद में पढ़ेंगे, पहले हम स्कीमा देखेंगे। स्कीमा क्या होता है? स्कीमा वो होता है जो बच्चे के माइंड में नॉलेज बिठा दी जाती है। कैसे? जैसे टीचर ने उसको स्पेलिंग बताई C O L O R, colour के स्पेलिंग ये है, तो बच्चे के माइंड में यही स्पेलिंग रहेंगे कलर के, सी ओ एल ओ आर। तो ये बच्चे के माइंड में एक स्कीमा बिठा दिया गया, ठीक है ना, स्कीमा बैठ गया, ये चीज बैठ गई। अब धीरे धीरे इसको अपडेट होने की जरूरत है, ठीक है। उसके बाद बच्चा, ये स्कीमा है जो उसको नॉलेज दी जाती है, दैट इज अ स्कीमा। बच्चे को, जब बच्चा छोटा था तो टीचर ने उसको नॉलेज दी, तो वो नॉलेज उसके लिए क्या बन गई, एक स्कीमा, ठीक है। अब उसके बाद बच्चे के पास एक नॉलेज थी एसिमिलेशन, उसने क्या करा, एसिमिलेट करा। जब हम किसी प्रीवियस नॉलेज, एसिमिलेशन क्या होता है, इक्विलिब्रिएशन क्या होता है, डिसइक्विलिब्रियम और एकोमोडेशन क्या होता है, ये आप नेक्स्ट स्लाइड में समझोगे। मैं वापस बैक इसी स्लाइड पर आऊंगी। स्कीमा क्या होता है, a repres-, a, a, a representation in the mind of a set of ideas and actions which together. एक तरह की रिप्रेजेंटेशन होती है इन द माइंड, हमारे माइंड में, और सेट ऑफ आइडियाज, जो आइडियाज हमारे माइंड में बिठा दिए जाते हैं, जो एक्शंस हमें बता दिए जाते हैं, है ना, विच गो टुगेदर, जब एक साथ चलते हैं हमारे आइडियाज और हमारे एक्शन जब एक साथ चलते हैं, यानी कि हमारे दिमाग में वो नॉलेज बिठा दी गई, तो वो क्या बन गई मेरे लिए, स्कीमा। एसिमिलेशन क्या होती है, the process of taking the information into our previous existing schemas में।
जब हम एक तरीका, एक प्रोसेस होता है कि टेकिंग द इंफॉर्मेशन, इंफॉर्मेशन को into our previous existing schema के अंदर रख दिया जाता है। इसमें भी मैं आपको एक उससे समझाऊंगी, ये होता है एसिमिलेशन और एकोमोडेशन। मैं वापस बैक उन दो स्लाइड्स पर आऊंगी जिन पर मैंने आपको समझाना है। मैं इसके थ्रू पहले आपको समझा रही हूँ, फिर वापस उस पर आऊंगी। एसिमिलेशन और एकोमोडेशन। एसिमिलेशन क्या होता है कि एक प्रीवियस नॉलेज बच्चे को बता दी गई थी, ये देखो, saw this four legged animal for the first time. बच्चे ने क्या करा, पहली बार इस, इसको देखा, इस एनिमल को देखा। क्लियर है? वो कहता है उसको, उसने देखा कि इस एनिमल की चार टांगे हैं, एक पूंछ है, ठीक है। उसने पहली बार इस एनिमल को देखा। एग्जिस्टिंग स्कीमा क्या था उसके माइंड में कि his four legged pet is a dog. Assimilation क्या होती है, जो आपके पास आपकी प्रीवियस नॉलेज होती है उसे बोला जाता है एसिमिलेशन। उसने देखा कि his four legged pet is a dog, यानी कि ये चार पैरों वाला जो जानवर है ये क्या है, डॉग है, ठीक है। The child will call this a dog. बच्चे ने उसको क्या बोला कि उसको, उसको बोला कि ये डॉग है, उसको डॉग पुकारा, ठीक है। एसिमिलेशन क्या होती है, जो आपकी प्रीवियस नॉलेज होती है। स्कीमा क्या है, जो नॉलेज आपके माइंड में बिठा दी गई उसी, और आगे एसिमिलेशन उसका किया गया। एसिमिलेशन स्कीमा के बाद क्या आता है अगला स्टेप, एसिमिलेशन। एसिमिलेशन क्या होती है, जो आपकी प्रीवियस नॉलेज होती है, ठीक है। तो प्रीवियस नॉलेज क्या थी कि child will call this a dog, उसने इसको डॉग बोला। बट एकोमोडेशन में क्या हुआ, एग्जिस्टिंग स्कीमा क्या था उसका कि his four legged pet is a dog, कि ये चार पैरों वाला जो जानवर है ये डॉग है, ठीक है। बट किसी ने उसको बोला, समवन पॉइंट्स आउट दैट कि दिस इज अ कैट, ये कैट है, though it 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 has four legs. उसने बोला कि ये बिल्ली है, ये कुत्ता नहीं है। उसने बोला ये डॉग नहीं है, ये कैट है। उसने बोला ज़रूरी नहीं है कि हर जानवर जो ब्राउन कलर का हो, जिसकी चार टांगे हों, वो डॉग ही होता है, ऐसा नहीं है। वो कैट भी हो सकती है, वो कुछ और भी हो सकता है। तो जब बच्चे की प्रीवियस नॉलेज के अंदर कुछ ऐड कर दिया जाता है, प्रीवियस बच्चे की जब ये तो थी प्रीवियस नॉलेज, ठीक है, एसिमिलेशन क्या होती है, उसकी प्रीवियस नॉलेज। और जब हम प्रीवियस नॉलेज के अंदर, प्रीवियस नॉलेज में जब हम ऐड कुछ ऐड करते हैं, ऐड करते हैं न्यू नॉलेज को, एडिंग द न्यू नॉलेज।
जब हम प्रीवियस नॉलेज के अंदर न्यू नॉलेज को ऐड करें या मॉडिफाई करें या एडजस्ट करें या चेंज करें तो उसको हम क्या बोलते हैं? एकोमोडेशन। ठीक है, ये चीज याद रखना। पहले उसने बोला स्कीमा, स्कीमा वो था जो बच्चे को नॉलेज दी गई, उसके माइंड में एक नॉलेज बिठा दी गई। एसिमिलेशन जो उसकी प्रीवियस नॉलेज थी, प्रीवियस नॉलेज क्या थी? C O L O R, C O L O U R, colour के स्पेलिंग पहले ये थे, अब क्या हो गए? चेंज हो गए, सी ओ एल ओ आर बन गए। तो जो अब बने सी ओ एल ओ आर वो मेरे लिए क्या हो गई? एकोमोडेशन। जब मैं प्रीवियस नॉलेज के अंदर कुछ ऐड कर देती हूँ, नई नॉलेज को ऐड करती हूँ या मॉडिफाई करती हूँ या एडजस्ट करती हूँ, तो डेट इज एकोमोडेशन। और जब जो मेरी प्रीवियस नॉलेज होती है डेट इज एसिमिलेशन। ठीक है, ऐसे ही जो मैंने बैक आपको दिखाना था, जो मेरी प्रीवियस नॉलेज थी, मेरी प्रीवियस नॉलेज क्या थी? एसिमिलेशन। एसिमिलेशन मेरी प्रीवियस नॉलेज थी। प्रीवियस नॉलेज क्या थी कि मैंने एक एनिमल देखा था और मैंने बोला कि वो क्या है, वो ब्राउन कलर का है, मुझे बताया गया। और क्या बताया गया, इसकी चार टांगे होती हैं, इट हैज फोर लेग्स, ठीक है, और इसका नाम क्या है, डॉग। ठीक है, तो मैं क्या होगी, इक्विलिब्रियम की स्टेज पे आ गई कि मेरे दिमाग में ना एक चीज बैठ गई, मैं संतुलन में आ गई कि हाँ मेरी मम्मी ने या फिर मेरे पेरेंट्स ने या फिर मेरे टीचर ने या फिर किसी पर्सन ने मुझे बताया कि ये जो बाहर जानवर घूम रहा है ना, ये ब्राउन कलर का है, इसकी चार टांगे होती हैं और ये डॉग है। मतलब अब जब भी मुझे ऐसा कोई जानवर दिखाई देगा तो मैं उसको क्या बोलूंगी कि वो डॉग है। बट मेरे पास फिर एक न्यू सिचुएशन आ गई। न्यू सिचुएशन क्या आती है, जब मेरे पास एकोमोडेशन होता है। मैंने क्या करा, प्रीवियस नॉलेज के अंदर जब मैंने कोई न्यू नॉलेज ऐड करी या एडजस्ट करी प्रीवियस के अंदर ही, प्रीवियस नॉलेज हुई, जब मैंने उसके अंदर कुछ ऐड करा या कुछ मॉडिफाई करा, ठीक है ना, तो उसे क्या बोला गया, एकोमोडेशन। अब नई सिचुएशन मेरे सामने क्या आती है, नई सिचुएशन मेरे सामने आई कि मेरे सामने कोई और जानवर आया और मैंने बोला नहीं ये तो डॉग है, क्योंकि ये भी ब्राउन कलर का है, इसकी भी चार टांगे हैं और ये भी छोटा सा है, तो ये क्या है, ये भी डॉग है, है ना। तो न्यू सिचुएशन क्या आई कि उन्होंने ये मेरे को किसी ने बोला कि ये डॉग नहीं है, ये कैट है। जब उसने बोला कि ये डॉग नहीं है, ये क्या है, कैट है, मेरा दिमाग एकदम, बच्चे का दिमाग एकदम डिसइक्विलिब्रियम की पोजीशन पे आ गया, ठीक है ना। डिसइक्विलिब्रियम क्या हुआ कि वो एकदम संतुलन में नहीं रहा। और जैसे कहते हैं ना, एकदम अचानक से आपको कोई नई चीज बता दी जाए और आप एकदम उस नई चीज को एक्सेप्ट नहीं करते, ऐसे ही उस बच्चे ने एक्सेप्ट नहीं किया, वो डिसइक्विलिब्रियम हो गया। ऐसा कैसे हो गया, उसको तो डॉग बोला था तो अब ये कैट हो गई, तो मैं कैसे पहचानूँगा कि वो डॉग है कि ये कैट है। फिर उसको बताया गया कि जो कैट है वो म्याऊं म्याऊं करेगी, डॉग है जो बार्क करेगा, भौंकेगा, है ना। तो उस, वो बच्चा डिसइक्विलिब्रियम की पोजीशन पे आ गया। जब उसके बाद क्या हुआ, धीरे धीरे वो फिर से दोबारा इक्विलिब्रियम की स्टेज पे आ गया। कैसे आया, उसने उन चीजों को मान लिया कि ये डॉग है और ये कैट है, ठीक है। तो आपके टेट के एग्जाम में क्वेश्चन आ जाता है कि जो प्रीवियस नॉलेज होती है उसको किस चीज में, किस पार्ट में रखते हैं, तो that is a assimilation, ठीक है। जो आपकी प्रीवियस नॉलेज होती है उसको क्या बोला जाता है, एसिमिलेशन। जो प्रीवियस नॉलेज होगी उसको हम क्या बोलेंगे कि वो क्या है, एसिमिलेशन। और प्रीवियस नॉलेज के अंदर वो कहते हैं जब हम कुछ ऐड कर देते हैं या कुछ मॉडिफाई कर देते हैं तो उसको हम क्या बोलते हैं, एकोमोडेशन। ये दो स्टेटमेंट हैं जो आपके टेट के एग्जाम में आती हैं, ठीक है। कोई भी टेट का एग्जाम हो जाएगा आप लोगों का, उसमें ये दो स्टेटमेंट दी जाती हैं और पूछा जाता है आप लोगों से कि जब हम कोई, जब कोई प्रीवियस नॉलेज होती है, प्रीवियस नॉलेज को क्या बोला जाता है, जो प्रीवियस नॉलेज होगी उसको बोला जाएगा एसिमिलेशन। और जब हम किसी प्रीवियस नॉलेज के अंदर कुछ प्लस करते हैं, न्यू नॉलेज को ऐड करते हैं, जब हम प्रीवियस नॉलेज के अंदर न्यू नॉलेज को ऐड करते हैं या हम मॉडिफाई करते हैं या हम चेंज करते हैं या एडजस्ट करते हैं, तो उसको हम क्या बोलते हैं, एकोमोडेशन। ये दो पॉइंट हैं जो इस पेपर में मेन jean piaget की थ्योरी में पूछे जाते हैं। प्रीवियस नॉलेज जो होती है हमारी एसिमिलेशन है, और जब हम प्रीवियस नॉलेज के अंदर कुछ न्यू, प्रीवियस नॉलेज के अंदर जब हम नई नॉलेज को ऐड कर देंगे तो वो क्या बन जाएगी हमारी एकोमोडेशन, ठीक है। तो ये jean piaget का कंसेप्ट था, ठीक है। नेक्स्ट आगे वो क्या बोलता है इसमें, उसने यही बोला कि the purpose of taking the information into into our previous existing schema, जो प्रीवियस नॉलेज होती है, एग्जिस्टिंग स्कीमा जो होता है वो क्या है हमारा एसिमिलेशन। एकोमोडेशन क्या हो जाती है? Involve the altering the existing idea schema as a result of a new information और न्यू एक्सपीरियंस। जब हम किसी अपनी पुरानी नॉलेज के अंदर जब हम न्यू नॉलेज को, न्यू इंफॉर्मेशन को ऐड कर देंगे या एडजस्ट करेंगे या मॉडिफाई करेंगे तो उसको क्या बोला जाएगा? एकोमोडेशन। नेक्स्ट वो कहता है इक्विलिब्रेशन। इक्विलिब्रेशन क्या होता है? A mechanism that assist the children in achieving a balance between the assimilation और एकोमोडेशन। इन दोनों के बीच में बैलेंस बनाने को हम क्या बोलते हैं? इक्विलिब्रेशन, ठीक है ना। जब बच्चा नई नई नॉलेज उसके सामने आती है तो वो एकदम डिसइक्विलिब्रियम की स्टेज पे आता है और धीरे धीरे वो चीज़ों को समझना शुरू कर देता है, फिर वो इक्विलिब्रेशन की स्टेज पे आ जाता है। तो वो कहते हैं ऐसे एकोमोडेशन, यहाँ पे आ जाएगा एसिमिलेशन, दोनों को मिला के वो यहाँ पे आ जाता है इक्विलिब्रेशन, ठीक है। नेक्स्ट आगे इसमें ये चीज हो चुकी है आपकी। अगला है jean piaget ने ये कंसेप्ट दिया था स्टेजेस का। ये स्टेजेस हैं बच्चे की स्टेजेस ऑफ डेवलपमेंट, ठीक है। ये jean piaget का कंसेप्ट था डेवलपमेंट का। वो बोलता है what is cognitive development. Jean Piaget कहता है कि cognitive development क्या होती है, ठीक है ना। वो कहता है सेंसरी, उसने इसकी चार स्टेजेस बताई। वो कहता है बच्चे की डेवलपमेंट की चार स्टेजेस होती हैं। जब हम बच्चे की कोई डेवलपमेंट करते हैं, बच्चे की जब डेवलपमेंट होती है तो वो चार स्टेजेस में होती है। तो उसने पहली स्टेज बोली sensorimotor stage zero to two years, जो कि इसके अंदर लिखी हुई है मैंने। Pre-operational stage two to seven years, ये टू टू सेवन ईयर की स्टेज का बच्चा है, ठीक है, ये जीरो टू टू इयर्स का है। देन उसके बाद बोलेगी concrete operational stage, concrete operational stage क्या है, सेवन टू इलेवन ईयर की है। और देन उसके बाद बोली जाती है formal operational stage, जो कि एडोलेसेंस और एडल्टहुड की है, इलेवन ऑनवर्ड्स।
ठीक है, तो पहली थी sensorimotor stage, pre-operational stage, concrete operational stage third है, और formal operational stage. ये कुछ स्टेजेस थी jean piaget ने जो बच्चे की डेवलपमेंट के बारे में बताई थी कि sensorimotor stage 0 to 2 years, यानी कि जब बच्चा पैदा होता है तो वो जीरो, वो जीरो दिन काउंट किया जाता है, पहला दिन काउंट करा उसका, ठीक है। उस दिन से लेके 2 साल तक का बच्चा कैसे अब वो उस स्टेज में बच्चा कैसे डेवलपमेंट करता है, क्या क्या एक्शन करता है, क्या क्या उसकी क्या क्या उसकी क्रियाएं होती हैं, एक्शंस होते हैं कि जो, जो हमें हम लोग देखते हैं, और उस 0 टू 2 इयर्स में बच्चे की डेवलपमेंट कैसे धीरे धीरे होती है। तो ये jean piaget ने बोला था कि pre-operational stage में क्या होता है, कंक्रीट में और फॉर्मल में। तो पहले है स्टेजेस ऑफ डेवलपमेंट के अंदर ये आती है sensorimotor stage. पहली स्टेज क्या है, sensorimotor stage. अब इसको sensorimotor stage क्यों बोला जाता है? देखा जाए तो देखो बच्चा लेटा हुआ है, वो अपनी सेंसेस यानी कि अपनी आंखों से इस खिलौने को देख रहा है, ठीक है, और साथ में उसने क्या किया हुआ है, इस खिलौने को अपने हाथों से पकड़ा भी हुआ है, उसने ऐसे करके इसको पकड़ा हुआ है, अपनी आंखों से वो देख रहा है और हाथों का वो यूज कर रहा है। तो जब बच्चा अपनी 0 टू 2 इयर्स में, जब बच्चा अपनी सेंसेस के साथ साथ ear, eyes, tongue, touch, senses के साथ साथ जब वो अपनी मोटर स्टेज का यूज, मोटर, मोटर स्किल्स का यूज करता है। मोटर स्किल्स क्या होती हैं, अपने हाथों से उसको पकड़ रहा है ना, तो हाथों का यूज कर रहा है, तो ये उसकी क्या है, मोटर स्किल है। अपने पैर ऐसे हिलाता है, पैर ऊपर नीचे करता है, हिलाता है, टांगे मारता है, तो ये क्या है, उसकी मोटर स्किल है। तो जब बच्चा अपनी सेंसेस के साथ साथ अपनी मोटर स्किल का यूज करता है तो उसे बोला जाता है sensorimotor stage. The child begins to interact with the environment. इसमें बच्चा क्या करता है, एनवायरनमेंट के साथ इंटरेक्ट करना शुरू कर देता है, ठीक है, यानी कि वो अपनी सेंसेस के साथ साथ अपनी मोटर स्किल का भी यूज कर रहा है। नेक्स्ट है अगला pre-operational stage. Pre-operational stage, अभी इस स्टेजेस के अंदर बहुत सारे पॉइंट्स हैं, वो भी नेक्स्ट स्लाइड में कराऊंगी। मैंने सिर्फ पिक्चर्स के थ्रू अभी आपको बताया है, बता रही हूँ कि बच्चे की जो डेवलपमेंट की स्टेजेस हैं वो क्या क्या है, ठीक है। नेक्स्ट है अगला pre-operational stage. Pre-operational stage में क्या होता है, the child begins to represent the world symbolically.
चाइल्ड शुरू कर देता है रिप्रेजेंट करना वर्ल्ड को सिंबॉलिकली। pre-operational stage में क्या होता है कि जैसे बच्चा क्या होता है, एनिमिज्म करना भी शुरू कर देता है। जो लड़की होती है, जैसे उसकी मदर उसकी कॉम्ब करती है, उसकी, उसके बालों पे पिंस लगाती है, तो दो से सात साल की उम्र में वो लड़की भी क्या करती है, अपने टॉय के साथ, जो उसका बेबी डॉल होगी उसके पास से टॉय होगा बेबी गर्ल का, वो क्या करेगी, वो भी उसकी वैसी कॉम्ब करेगी, उसकी वैसी पिंस लगाएगी, और जब उसकी मदर उसको खाना खिलाएगी तो उसको ये लगेगा कि मैं भी इसको खाना खिलाऊं, और वो एनिमिज्म करेगी कि जैसे मैं खाना खा रही हूँ वैसे वो खाना खा रही है, बट रियलिटी में वो खाना नहीं खा रही होती। इसके अंदर वो नॉन, वो, वो क्या करती है, नॉन लिविंग थिंग्स के साथ लिविंग थिंग्स जैसा बिहेव करती है। तो वर्ड बच्चा और क्या करता है, the child begins to represent the world symbolically. अगला आता है concrete operational stage. तो कंक्रीट के अंदर क्या होता है, देखो इसके अंदर उस बच्चे ने गिलास के अंदर पानी को वो देख रहा है, उसने गिलास को पकड़ा हुआ है। कंक्रीट का मतलब ये होता है वो चीजें जिन्हें आप देख सकते हो और जिन्हें आप टच कर सकते हो, अपने हैंड में ऐसे पकड़ सकते हो। तो इसके अंदर उसने अपने गिलास, उसने उस गिलास को पकड़ा हुआ है और गिलास के अंदर क्या है, पानी। The child begins to learn the rules such as a conservation, ठीक है ना, कंजर्वेशन। इसके अंदर क्या होता है कि बच्चा चीजों को कंजर्व करके रखता है। देखो बच्चा उस गिलास को देख रहा है, ठीक है, उसने हाथ में वो गिलास पकड़ा हुआ है, उस गिलास में क्या है, पानी है, ठीक है। तो अगर उस बच्चे से मैं पूछूं कि वो उस गिलास को ऐसे पकड़ के अपने हाथ में और फिर बताएगा कि गिलास पानी से आधा भरा हुआ है क्या आधा खाली है, तो बच्चा क्या कर रहा है, कंजर्व कर रहा है। जिस जब आप चीजों को कंजर्व करके रखना शुरू कर देते हो, संरक्षित करके अपने पास रखना शुरू कर देते हो, तो उस स्टेज को क्या बोला गया, concrete operational stage. नेक्स्ट है अगला formal operational stage. अब एक स्टेज और आती है फॉर्मल ऑपरेशनल। तो formal operational stage में क्या होता है, the adolescence concrete think about the future, the adolescence can transcend the concrete situation and think about the future. Formal operational stage पे आते आते एडोलेसेंस में formal operational stage है जो कि एडोलेसेंस की स्टेज है, जो एडोलेसेंस से स्टार्ट होके एडल्टहुड तक जाती है। जो ये स्टेज है ये एडोलेसेंस से स्टार्ट होकर टुवर्ड्स टू एडल्टहुड तक जाती है। तो इसमें बच्चा क्या करता है कि एडोलेसेंस से स्टार्ट होता है, इस टाइम बच्चे के माइंड में आता है जब बच्चा एडोलेसेंस एज में होता है कि मैं कौन हूँ, मैं क्या हूँ, ठीक है ना, वो अपनी आइडेंटिटी को लेकर बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हुआ होता है उसके अंदर। और इसी, इसी स्टेज को स्टेनले हॉल ने क्या बोल दिया, स्ट्रेस एंड स्टॉर्म का पीरियड। स्टेनले हॉल ने इसी, इसी स्टेज को क्या बोला, स्ट्रेस एंड स्टॉर्म का पीरियड स्टेनले हॉल ने बोल दिया।
The period of stress and storm, यानी कि संघर्षों और तूफानों का काल भी इसे बोला गया, क्योंकि इस स्टेज पे आके बच्चे के माइंड में आता है मैं कौन हूँ, मैं क्या हूँ, वो अपनी आइडेंटिटी को लेके बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हुआ होता है, ठीक है ना। और जब एडल्टहुड की स्टेज में आता है तब वो सही डिसीजन लेने शुरू कर देता है लाइफ को लेकर, ठीक है ना। एडोलेसेंस में ही वो अपने करियर को लेकर बहुत ज़्यादा अवेयर हो जाता है, अपनी लाइफ को लेकर वो डिसीजन लेने शुरू करता है। तो इसे क्या बोला गया, formal operational stage. ये कुछ स्टेजेस थी तो jean piaget ने जो बताई, ठीक है ना, ये चार स्टेजेस हैं। अभी हमने इन स्टेजेस में मैं आपको ये भी बताऊंगी कि इसके अंदर कौन-कौन से पॉइंट्स हैं, बच्चा क्या-क्या काम करता है, कैसे कैसे उसके अकॉर्डिंग टू स्टेजेस डेवलपमेंट होती है। क्लियर है इतना? अब हमारी जो फर्स्ट इधर स्टेज है मैं वो बताने लगी हूँ, that is a sensorimotor stage. इसको क्या बोला गया, sensorimotor stage, जो कि जीरो टू टू इयर्स की होती है, इन्फेंसी स्टेज इसे बोला गया। पहली बात पेपर में वो ये भी पूछ सकता है कि जीरो टू टू इयर्स की स्टेज को क्या बोलते हैं। अगर sensorimotor stage आपके पास ऑप्शन में नहीं आया हुआ अकॉर्डिंग टू jean piaget, तो आपको पता होना चाहिए उसको इन्फेंसी स्टेज बोलते हैं, ठीक है। तो स्टेज वन के अंदर क्या आती है, cognitive development theory. पहली क्या आएगी, cognitive development theory, ठीक है ना, जिसे उसमें क्या, उस पहली स्टेज क्या है, sensorimotor stage, यानी कि बर्थ टू एज टू इयर्स की, यानी कि जीरो टू टू इयर्स। अब आपको पता है during this stage the child begins to develop, इस स्टेज के अंदर बच्चा डेवलप होना शुरू होता है, डेवलप होना शुरू हो जाता है। तो पहला एक्शन करता है वो रिफ्लेक्स एक्शन। रिफ्लेक्स एक्शन इसके अंदर क्या होता है, रिफ्लेक्स एक्शन के अंदर जो आपने देखा होगा जब बच्चा पैदा होता है, जिस दिन पैदा होता है तो आप लोग क्या करते हो, उसको देखने जाते हो, ठीक है। आपके घर में कोई न्यू बॉर्न बेबी हुआ, आपने, आप उसको देखने गए, आप देखोगे कि बच्चा ना पूरे दिन में कुछ सेकंड्स के लिए, एक मिनट के लिए कह लो या कुछ सेकंड के लिए कह लो, अपनी आंखें खोलता है। आंखें खोलेगा और झपकाएगा और फिर बंद कर लेगा, अपनी पलकें खोलेगा, आंखें खोली, पलकें ऊपर हुई, फिर झपकाई और फिर उसने बंद कर ली। तो जब जो जो और बच्चे छोटे होते उससे तो बड़े ही होंगे, ठीक है ना, जो देखते हैं उसको वो कहते हैं कि ये कब अपनी आंखें खोलेगा, हमने इसकी आंखें देखनी है, है ना। तो वो कहते हैं अभी खोलेगा, अभी खोलेगा, अभी सोया हुआ है, अभी उठेगा तो खोलेगा, है ना। तो बच्चा पूरे दिन में सिर्फ कुछ सेकंड्स के लिए या कुछ मिनट के लिए अपनी आंखें एक बार खोलता है और फिर बंद कर लेता है, ठीक है। और जब बच्चा पैदा होता है, कभी आप देखना उसके जो हाथ होता है ऐसे पूरी तरह बंद नहीं होता, वो ऐसे पूरी तरह दबा के नहीं रखता, उसकी मुट्ठी तो होती है बट इतनी होती है, वो पूरा ऐसे टच नहीं होता, वो अपने हाथों पे जोर नहीं लगाता, उसके हाथ ऐसे के ऐसे ही होते हैं, ऐसे बंद होते हैं, ठीक है, पूरे बंद नहीं होते, थोड़ा सा स्पेस होता है।
तो उस टाइम बच्चा क्या कर रहा होता है, रिफ्लेक्स एक्शन कर रहा होता है, जैसे आंखों का खुलना, एक दो मिनट के लिए खुलना और फिर बंद हो जाना, हाथों का पूरा ना खुल के इतना सा खुलना, तो ये चीजें क्या होती हैं बच्चे के लिए, उसके रिफ्लेक्स एक्शन होते हैं जो बच्चा ज़ीरो टू टू इयर्स में करता है। दो साल तक नहीं करता वो, ये न्यू बॉर्न बेबी करता है। अगर आपसे पूछा जाए कि रिफ्लेक्स एक्शन कौन कौन करता है, और सिर्फ ओनली ज़ीरो टू टू इयर्स तक, दो साल तक रिफ्लेक्स एक्शन नहीं होते। रिफ्लेक्स एक्शन तो ओनली सिर्फ एक न्यू बॉर्न बेबी करता है। एक न्यू बॉर्न बेबी होगा वही ये रिफ्लेक्स एक्शन करेगा। न्यू बॉर्न बेबी आप किसे कहते हो, जो बच्चा सिर्फ फिफ्टीन डेज तक का होता है, पंद्रह दिन के बच्चे को आप न्यू बॉर्न बेबी कह सकते हो। उसके बाद बच्चा न्यू बॉर्न बेबी नहीं रहता, वन मंथ का हो जाता है, फिर टू मंथ का, फिर थ्री मंथ का, ऐसे एक साल का हो जाता है, वो न्यू बॉर्न नहीं रहता। और फिर वो ये रिफ्लेक्स एक्शन करने भी बंद कर देता है कुछ टाइम बाद, उसकी हैबिट्स हो जाती हैं, ठीक है ना। जैसे जैसे बच्चे की अपनी अपनी हैबिट्स डेवलप होती हैं उस टाइम, कई बच्चे रोते बहुत हैं, हंसते बहुत हैं, कहीं टांगे बहुत मारते हैं, कहीं उनको हंसाओ तो हंसेंगे, किसी बच्चे को होता है कि मुझे आदत पड़ी है, मुझे उठा के घुमाओ, है ना, तो उसकी हैबिट्स डेवलप होती है उस टाइम पे। मदर उसको जैसी हैबिट डालेगी वैसी उसको हैबिट पड़ती जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट आगे आता है हैंड आई कोऑर्डिनेशन। उस टाइम बच्चे का हैंड आई कोऑर्डिनेशन हो जाता है, जैसा मैंने आपको लास्ट पिक में दिखाया स्लाइड में कि कैसे बच्चा उस टॉय को देख रहा है और उसने टॉय को देखते उन, उन, उन्हीं हाथों से उसने उसको ऐसे पकड़ा हुआ है, तो उसने हाथों से पकड़ा हैंड और उसे देखा, जिस चीज को पकड़ा उसी चीज को वो देख रहा है, तो हैंड आई कोऑर्डिनेशन उसका हुआ। नेक्स्ट आगे है ऑब्जेक्ट परमानेंस। ये एक ऐसी स्टेज आती है ऑब्जेक्ट परमानेंस जो जीरो टू टू इयर्स में आती है, और टेट का कोई भी एग्जाम हो जाए उसमें वो ये पूछ लेते हैं कि जीरो टू टू इयर्स में कौन सी जीरो टू टू इयर्स की जो स्टेज होती है, ऑब्जेक्ट परमानेंस कौन सी स्टेज में आता है। ऑब्जेक्ट परमानेंस क्या होता है, जैसे कि अब देखो बच्चा छोटा है, ठीक है, पेरेंट्स उस दो साल तक के बच्चे को मैं आपको बता रही हूँ, अब मैं कोई रिफ्लेक्स एक्शन के या कोई फिफ्टीन डेज के न्यू बॉर्न बेबी के बारे में बात नहीं कर रही हूँ, अब मैं बात कर रही हूँ दो साल तक के बच्चे के बारे में। बच्चे के पास एक टॉय होता है, ठीक है, वो टॉय उसका अचानक से गुम हो जाता है, तो वो रोता है, तो मदर उसको न्यू टॉय ला के देती है, ठीक है, बट उस बच्चे के दिमाग में वो चीज़ बैठी होती है, चाहे उसको उससे अच्छा टॉय मिल जाएगा बट वो कहेगा नहीं मुझे तो वही कार चाहिए, मुझे तो वही टॉय चाहिए, मुझे कहीं से भी ला कर दो। तो बच्चा जिद पे अड़ जाता है, रोने लग जाता है, चाहे चाहे पेरेंट्स उसको उससे अच्छा टॉय ला दें, बट वो चीज़, वो जो बात, वो जो चीज़, वो जो ऑब्जेक्ट उसके दिमाग में बैठ गया, तो that is a object permanence.
क्लियर हुई बात? उसे क्या बोला गया, ये क्या है, object permanence and knowing the something exist even the through it can be seen. Experimentation and creativity बच्चे के अंदर होती है। वो पियाजे ने इन बच्चों को लिटिल साइंटिस्ट भी बोला। आपके पेपर में कोई क्वेश्चन पूछ भी सकता है कि लिटिल साइंटिस्ट किन्हें बोला गया, नन्हे वैज्ञानिक, तो बच्चों को बोला गया। किसने बोला? जीन पियाजे ने बोला। उसने उसने बच्चों को क्या बोला कि वो एक नन्हे वैज्ञानिक है, एक लिटिल साइंटिस्ट है। मीन्स एक्सपेरिमेंटेशन एंड क्रिएटिविटी को लेकर कि एक्सपेरिमेंट करा एंड क्रिएटिविटी में उन्हें बोला Piaget refers to the children in this stage as a little scientist उनको बोला गया। पेपर में ये भी पूछ सकता है कि लिटिल साइंटिस्ट कौन सी स्टेज में बोला गया, तो जीरो टू टू ईयर्स में बोला गया। नन्हे वैज्ञानिक किन्हें किन्हें बोला गया, तो बच्चों को बोला गया। किसने बोला? जीन पियाजे ने बोला। कौन सी स्टेज में बोला? जीरो टू टू ईयर्स की स्टेज में बोला। और जीरो टू टू ईयर्स की स्टेज का नाम क्या है? That is a sensorimotor stage. ठीक है, and trial and error experiments भी इसी के अंदर ही हैं। तो ये थी sensorimotor stage की स्टेज के बारे में कुछ पॉइंट्स जो मैंने आपको बताए कि ड्यूरिंग दिस स्टेज, इस स्टेज में क्या होता है, बच्चा रिफ्लेक्स एक्शन करता है, ठीक है ना, आंखों को बंद करेगा, खोलेगा, अपने हाथों को ऐसे पूरा बंद नहीं करेगा, कम बंद करेगा, ठीक है ना, और क्या करेगा, कुछ टाइम के लिए अपनी टांगों को हिलाएगा और फिर वहीं रुक जाएगा वो, ठीक है ना। एक सेकेंड के लिए कुछ कुछ मूवमेंट्स देता है वो, जो एक सेकेंड के लिए वो कुछ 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 मूवमेंट्स करता है तो उसको क्या बोला गया, उसके रिफ्लेक्स एक्शन बोला गया। ऑब्जेक्ट परमानेंस मैंने आपको बताया, जो उसके दिमाग में चीज बैठ गई, वो टॉय बैठ गया, चाहे आप उसको उससे अच्छा टॉय ला दोगे बट वो बोलेगा नहीं मुझे तो वही टॉय चाहिए, है ना। तो वो क्या चीज होगी, ऑब्जेक्ट परमानेंस, जो उसके दिमाग में बैठ गई, उसके माइंड में बैठ गई, ठीक है ना। और इन्हीं बच्चों को क्या जीन पियाजे ने क्या बोला, लिटिल साइंटिस्ट, that is नन्हे वैज्ञानिक, ठीक है, उसने बच्चों को ये बोला। तो आज जो मैंने आपको ये कराया था ये था sensorimotor stage, ठीक है। नेक्स्ट आगे अब आपको मैंने जो करवाना है वो है pre-operational stage, जिसे आप अर्ली चाइल्डहुड स्टेज भी बोलते हो, ठीक है, जो टू टू सेवन ईयर्स की स्टेज है, जिसको आप टॉडलर भी बोल देते हो, two to seven year toddler. Toddler बच्चा होता है ना, दो साल का बच्चा, अगर आप देखो क्रेच में, ढाई ढाई साल का बच्चा जैसे मदर क्रेच में डाल देती हैं, है ना, और उसके बाद जब वो चार साल का या होता है और उसको क्या कहते हैं, प्ले वे में डाल देते हैं। फिर स्कूल्स में जाओ तो प्ले वे स्कूल पे पहले प्ले वे में जाएगा बच्चा, प्री नर्सरी में जाएगा, फिर नर्सरी में जाएगा। तो जो प्री नर्सरी का बच्चा है that is a toddler, उसे क्या बोला उसने, टॉडलर। तो pre operational stage two to seven years की होती है एंड अर्ली चाइल्डहुड स्टेज भी इसको बोला गया।
अर्ली चाइल्डहुड स्टेज इसको इसलिए बोला गया क्योंकि ये सात साल तक चलती है, इसे सात साल तक चली, इसलिए इसको अर्ली चाइल्डहुड स्टेज भी बोला गया, ठीक है। अब कल नेक्स्ट लेक्चर में जो मैं आपको करवाऊंगी वो है इसकी pre operational stage, concrete operational stage and formal operational stage. हम इसकी तीन स्टेजेस के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। आज के लिए इतना ही काफ़ी है। Okay, thank you, bye.